नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। तो आज हम देखने वाले हैं बारहवीं हिंदी युवक भारती की कविता सच हम नहीं सच तुम नहीं। दोस्तों, अगर आपने इस कविता का स्वाध्याय वाला वीडियो नहीं देखा है तो जाकर देख लीजिए, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना किसी टाइम वेस्ट के। इस कविता के कवि हैं डॉक्टर जगदीश गुप्त। इनका जन्म सन 1924 में उत्तर प्रदेश के शाहबाद में हुआ था। इनकी रचनाओं से हमें नया भाव, नई अभिव्यक्ति तथा नया बोध प्रकट होता है। इन्होंने बहुत सी धार्मिक रचनाएं भी रचित की हैं। इनका निधन वर्ष 2001 में हुआ। अब देखते हैं इनकी कुछ प्रमुख कृतियाँ। इनकी कुछ प्रमुख कृतियाँ इस प्रकार से हैं: नाव के पाँव, शब्ददंश, हिमविद्ध, गोपा गौतम काव्य संग्रह, शंभु खंड काव्य, भारतीय कला के पद चिन्ह, नई कविता और केशवदास आदि। तो अब देखते हैं विधा परिचय की इस कविता का विधा कौन सा है, ये कौन सी विधा में रचित है यह कविता। इस कविता की विधा है नई कविता। प्रयोगवाद के बाद हिंदी कविता की जो नई धारा विकसित हुई वह नई कविता है। अर्थात उन्नीस सौ इक्यावन की रचनाओं के बाद की रचनाओं को नई कविता कहा गया है। नई कविता के मूल्य भाव पारंपरिक कविताओं से अधिक और भिन्न होते हैं। प्रस्तुत कविता में कवि कहते हैं कि संघर्ष ही जीवन का सत्य है और सच्चा मनुष्य वही है जो मुश्किलों का सामना करते हुए आगे बढ़े, मुश्किलों से डरकर पीछे ना हटे। तो अब देखते हैं हमारी कविता सच हम नहीं सच तुम नहीं। तो कविता का पहला स्टांजा, पहला छंद देखते हैं। पहला छंद इस प्रकार से है: सच हम नहीं सच तुम नहीं, सच है सतत संघर्ष ही। संघर्ष से हटकर जिए तो क्या जिए, हम या कि तुम। जो नत हुआ वो मृत हुआ, ज्यों की वृंत से झरकर कुसुम। वृंत यानी डंठल होता है और कुसुम यानी एक फूल। जो पंथ भूल रुका नहीं, जो हार देख झुका नहीं, जिसने मरण को भी लिया हो जीत, है जीवन वही। सच हम नहीं सच तुम नहीं। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि कहते हैं कि संघर्ष ही मनुष्य जीवन का सत्य है और जो संघर्ष करने से डर गया, पीछे हट गया, वह कभी सफल नहीं हो पाया। वह डंठल से टूटे हुए फूल के समान मुरझा सा गया। वृंत यानी डंठल होता है और कुसुम यानी फूल होता है। जो कभी पथ से हटा नहीं, अपने मार्ग पर सदैव आगे बढ़ता रहा, कवि के अनुसार ऐसे लोगों ने ही मरण पर विजय पाई है, अर्थात सफल हुए। तो पहली पहले छंद का अर्थ यह था। अब देखते हैं दूसरे छंद का अर्थ। ऐसा करो जिससे ना प्राणों में कहीं जड़ता रहे, जो है जहाँ चुपचाप अपने आप से लड़ता रहे। जो भी परिस्थितियाँ मिले, कांटे चुभे कलियाँ खिले, टूटे नहीं इंसान बस संदेश यौवन का यही, सच हम नहीं सच तुम नहीं। कवि कहते हैं कि हमें सदैव कुछ ना कुछ करते रहना चाहिए, हमें एक जगह पर रुकना नहीं चाहिए, अर्थात हमें जीवन में गतिशील रहना चाहिए और जैसे भी हालात हो उसका सामना करना चाहिए। और यौवन यानी जवानी का भी यही संदेश है कि चाहे जिस भी परिस्थिति से हमारा सामना हो, चाहे हमारे जीवन में खुशी के पल आए या दुख के बादल छाएँ, हमें टूटना नहीं है, हिम्मत के साथ आगे बढ़ता रहना है, क्योंकि संघर्ष ही जीवन है, यही जीवन का सत्य है। अब देखते हैं अगला छंद इस कविता का। हमने रचा आओ हम ही अब तोड़ दे इस प्यार को, यह क्या मिलन मिलना वही जो मोड़ दे मंझधार को।
जो साथ फूलों के चले, जो ढाल पाते ही ढले, यह ज़िंदगी क्या ज़िंदगी जो सिर्फ पानी सी बही, सच हम नहीं सच तुम नहीं। यहाँ कवि कहते हैं कि हमने यानी मनुष्य ने अपने बल सामर्थ्य से इस समाज के निर्माण का कार्य किया है और हम इस सांसारिक मोहमाया के बंधन में बंध चुके हैं और इससे हम अपने पथ से भटक रहे हैं। जो मनुष्य सामर्थ्यवान यानी महत्वाकांक्षी होता है वह अपने विचारों से समाज को बदल देता है। पानी ढलान की तरफ आसानी से बहता है, पर विपरीत दिशा में बहते हुए उसे अपनी शक्ति का पता चलता है। कवि कहते हैं कि बिना संघर्ष के जीवन जीने में आनंद नहीं आता, हमें जीवन का मतलब नहीं पता चलता। अगली पंक्तियाँ कुछ इस प्रकार से हैं। अपने हृदय का सत्य अपने आप हमको खोजना, अपने नयन का नीर अपने आप हमको पोंछना, आकाश सुख देगा नहीं धरती पसीजी है कहीं, हर एक राही को भटक कर ही दिशा मिलती रही, सच हम नहीं सच तुम नहीं। अर्थात हमें अपने आप का मार्गदर्शन खुद ही करना है, हमें खुद ही संभलना है, कोई और हमारे आंसू पोंछने नहीं आने वाला, अर्थात कोई हमारी सहायता नहीं करने वाला। हमें खुद ही आत्मनिर्भर होकर प्रयास करते रहना है, क्योंकि प्रयास करते रहने से हम एक ना एक दिन मंजिल तक ज़रूर पहुंचेंगे। अब देखते हैं कविता का आखिरी छंद। बेकार है मुस्कान से ढकना हृदय की खिन्नता, आदर्श हो सकती नहीं तन और मन की भिन्नता। जब तक बंधी है चेतना तब तक प्रणय दुख से घना, तब तक न मानूंगा कभी इस राह को ही मैं सही, सच हम नहीं सच तुम नहीं। कवि कहते हैं कि बनावटी दिखावे की मुस्कुराहट से दिल के दर्द दुख छुपाना सही नहीं है, बेकार है। हम तब तक खुद को सही नहीं कर सकते जब तक हमारे तन और मन में मेल ना हो, अर्थात हमें दिखावटी नहीं होना है। चेहरे पर नकली मुखौटा, अर्थात हमें मन और चेहरे से एक सा रहना है, अलग नहीं होना है। जब तक मेरे मन में विश्वास भरोसा है, मैं दुखों का दुखों को ही जीवन का सत्य मानूंगा, अर्थात मैं संघर्ष को ही जीवन का सत्य मानूंगा और संघर्ष करते हुए इस जीवन पथ पर सदैव आगे बढ़ता रहूँगा, ऐसा कवि कहते हैं। तो ये है कविता हमने देखी आज सच हम नहीं सच तुम नहीं कविता। अगर आपने हिंदी युवक भारती के पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं तो जाकर देख लीजिए, आई बटन पर उसका लिंक मिल जाएगा। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।